प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ बंगाल कोल के जमीन पर बसे लोगों को नहीं मिल पा रहा है। इस समस्या को लेकर चिरकुंडा नगर परिषद के पार्षदों ने आवाज उठाया। आइए सुनते हैं इस समस्या को विस्तृत रूप से।
योजना के तहत मकान निर्माण जो हो रहा है, दो लाख पच्चीस हज़ार रुपया यहाँ दिया जा रहा है और आवास निर्माण भी हुआ, सेकेंड फ़ेज़ में भी अब आया है चार सौ चौंसठ मकान का। इसमें इस क्षेत्र में बंगाल कोल कंपनी का ज़मीन है, जो कि कोई अता पता नहीं है उसका, और वो लगभग 200 बरस पूर्व में उसका काम खत्म हो गया है। बहुत सा ऐसा परिवार है जो बंगाल कोल कंपनी का ज़मीन पर बसा हुआ है, लगभग 100 बरस से, कोई 80 बरस से, कोई 90 बरस से, लेकिन बंगाल कोल कंपनी का रिकॉर्ड में नाम रहने के कारण उसका मकान निर्माण नहीं हो पा रहा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। ये बहुत खेद की विषय है। पिछला दो तीन बोर्ड की बैठक में इस संबंधित हम लोग बात किए थे और इसका उपायुक्त महोदय को पत्राचार के लिए कार्यालय को कहा गया था जिससे संबंधित जानकारी ले लीजिए और यदि संभव है तो उसका जो है एनओसी प्राप्त करने का व्यवस्था करें ताकि गृहहीन व्यक्ति परिवार को उसको प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिल सके, वो अपना परिवार के साथ में गुजर बसर कर सके, ऐसा हम लोग का अनुरोध है। इस संबंध में भी हम लोग कार्यपालक पदाधिकारी को अवगत कराए हैं, क्योंकि वो नव नवपदस्थापित है, उनको जानकारी नहीं है। हम बोला उस चीज़ को भी आप देख लीजिए, बंगाल कोल कंपनी संबंधित उस कार्य में कितना आगे बढ़ा है, यदि नहीं बढ़ा है तो उसको बढ़ाने का प्रयास कीजिए ताकि बंगाल कोल कंपनी का जो ज़मीन है उसको जो लाभुक इतना वर्ष से रह रहा है उसको आवास का उसी जगह पर आवास का लाभ मिल सके। ये जनहित और कार्यहित में हम लोग का जनप्रतिनिधि होने के नाते दायित्व तो बनता है, कर्तव्य भी बनता है।
मेरे सर सरकार के जो।
धन्यवाद।
इसी तरह की लगातार खबरों को देखते रहने के लिए BABA RASHTRIYA NEWS चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब और लाइक करना न भूलें।